मौर्निंग वोक पर निकले यूवक को बदमाशों ने मारी गोली हालत गंबीर मुरदबाद के थाना मंजोला छेतर के बुद्धी भिहार में सुबा मौनिंग वोक पर निकले एक व्यक्ति को अग्याद बदमाशों ने गोली मार दी जिससे इलाके में हडका मच गया परिजोनों ने यूबब को घायल अवस्था में इस्थानी नीजी होस्पिटल में भरती कराया है जा पर उसकी हालत गंबीर बनी हुई है सुचना पाताना पुलिस और एसस्पी भी होस्पिटल पहुंच के रुगटना की जाश शुरू करने के आदेश दिये हैं मुरदवाद का पौश इलाका माने जाने वाला बुत्ती भिहार में आज सुपा पांच बजे उस समय हड़कम मच गये जब लोगों की आँख गोली की आवाज सुनकर खुली दरसल घटना उस समय घटी जब लोग मौनिंग वाग के लिए अपने घरों से निकले हुए थे उस समय लोगों ने गोली चलनी की आवाज सुनी तो हड़कम मच गया वाणिंग वाग कर रहे हैं लोगों ने देखा एक यूवक जमीन पर पड़ा हुआ है और उसके शडियर से खुन बे रहा है गयल यूवक की चैप पैचान हुई तो वे वही किराय के मकान में परिवार के साथ रह रहे है धुरुप कुमार के रूप में हुई जिसकी सूच लेकर पुलिस के आला दिकारियों को घटना से अफगत कराया जिसके कुछ देरबादी एससपी प्रभाकर चोधरी भी होस्पिटल पहुंचे और घ्रुप से मामले की जानकारी लेने के बाद जल्दी घटना का खुलासा करने के निर्देश पुलिस को दिये हैं इस मामले म ने बताया कि कुछ लोगों से रंजिस चली आ रही है हो सकता है उन्हीं ने हमला किया हो इस गोली करांट पर जानकारी देते हुए कि इनकी पत्नी के आने पर मैं इनको लेकर के अस्पता लाया हूँ अपक्स गाड़ी से डाल करके इनकी रंजिस चल लई है पहले से कि यह थाना मजोला शेत्रांतरगत गुद्धि वियार में श्रीय श्रीय कुमार को गोली लगने की सुछना सुबह पलिस को पांच बज़े की है अपने घर के पास यह जो तैनने की निकले थे तो कुछ अभ्याक व्यक्षिद और इनको गोली मारे गई यह इस समय हॉस्पि जाएगी मुकदमा कंजित्रित करके इसमें बड़ी कारों पहुंग करी जाएगी